नमस्कार, ABPLIVE में आपका स्वागत है और हमारा कारवां पहुंचा है गोरखपुर के राजघाट का। ये रामघाट है और रामघाट का आप पीछे देख सकते हैं, ये बहरामपुर दक्षिणी इलाका कहा जाता है। चूँकि जब भी बाढ़ का प्रकोप होता है तो ये पूरे खेत और जो ये पूरा एरिया दिखाई दे रहा है, ये पूरा एरिया डूब जाता है। और यही वो जगह है जहाँ से एक बच्ची नाव खेकर गांव के अंदर से और पढ़ने के लिए निकलते हुए दिखाई दी थी। काफ़ी चर्चा भी हुई थी। तो इसी जगह पर हम पहुँचे और यहाँ अलग अलग समाज के लोग हैं, निषाद समाज के लोग हैं, यादव हैं और अलग अलग समाज के लोग यहाँ पर हैं जो रहते हैं और उन लोगों से हम बात भी कर लेंगे। चूँकि लोकसभा 2024 का चुनाव है और गोरखपुर से ravi kishan के साथ काजल निषाद चुनाव मैदान में है, लेकिन अभी बीमार हैं। तो ये बताइए, क्या लग रहा है इस समय किस तरह की प्रतिद्वंदिता दिखाई दे रही है भाजपा और सपा के बीच?
आज जो चुनाव में जो प्रतिद्वंदिता दिखाई दे रही है, सीधे सपा और जो है भाजपा से टक्कर है। लेकिन हमारा जो समाजवादी पार्टी का जो प्रत्याशी है काफ़ी बीमार सुनाई दे रहा है और इस समय अस्वस्थ है। प्रत्याशी को बदल देना चाहिए, दूसरे प्रत्याशी को लड़ाना चाहिए। इस समय जनता में उनका कहीं कोई जो है चहल पहल नहीं है, जनता से संपर्क टूट गया है, जनता उनको पसंद भी नहीं कर रही है। और हमारा जहाँ तक विचार है कि प्रत्याशी को बदल देना चाहिए।
ये ऐसा आपको क्यों लगता है? प्रत्याशी बीमार है तो एक मोरल सपोर्ट भी मिलता है पब्लिक का।
नहीं, पब्लिक का सहानुभूति नहीं है इस समय। और कई बार काजल निषाद जो है यहाँ से प्रत्याशी रह चुकी हैं और उनके प्रति जनता का मोह भंग हो चुका है। और इस बार भी जो है जनता चाह रही है नए चेहरे को, समाजवादी पार्टी के माध्यम से वो नया चेहरा जो है खोज रही है। और नया चेहरा आ जाने से लड़ाई जो है भाजपा और सपा में कांटे की हो जाएगी।
आप कहाँ के रहने वाले हैं, क्या नाम है आपका?
मैं गोरखपुर का ही रहने वाला हूँ, आर.के. चौहान मेरा नाम है।
तो आपको ऐसा क्यों लग रहा है? क्योंकि काजल बार बार लड़ चुकी हैं इसलिए उनका टिकट कट जाना चाहिए।
टिकट इस नाते कट जाना चाहिए कि जनता में उनका जो पहले के वर्चस्व था, जनता में जो पहले उनको लाइक करती थी, अब वो लाइक नहीं रह गया है, क्योंकि वो पुराना चेहरा हो चुका है और उनको जनता पसंद नहीं कर रही है। नए चेहरे की खोज में है जनता और नया चेहरा आने से जो है निश्चित तौर से गोरखपुर की लड़ाई जो है टक्कर की होगी।
अच्छा, आप बताइए क्या नाम है आपका और कहाँ के रहने वाले हैं?
हम तो यहीं के रहने वाले हैं।
क्या नाम है?
शंभूनाथ साहनी।
सानी जी, ये बताइए, निषाद समाज बहुल ये इलाका है तो क्या लगता है कि ravi kishan कितने आपको दमदार प्रत्याशी लगते हैं भारतीय जनता पार्टी?
सपा मजबूत प्रत्याशी अगर नहीं देगा तो मजबूत रहबे करेंगे। सपा अगर प्रत्याशी बदल देगा तो फिर हारेंगे।
तो यहाँ आए ravi kishan, आए इस गांव में, पीछे बहरामपुर का जो गांव है, यहाँ आए मिलने लोगों से?
कभी कभी नहीं, कभी नहीं आए हैं।
उनको लगता है क्या कि ये समाजवादी पार्टी के लोगों का गढ़ है?
नहीं, जैसे समाजवादी का हर दल के लोग हैं यहाँ, लेकिन समाजवादी तो बेस है ही है यहाँ।
अच्छा, अलग अलग बिरादरी के लोग यहाँ पर दिख रहे हैं, तो क्या लगता है इस बार का चुनाव कैसा लग रहा है गोरखपुर में? क्या लग रहा है
हैं?
चुनाव, क्या लग रहा है गोरखपुर में, कितना कौन जीत रहा है, आपको क्या लग रहा है?
चुनाव तो बाबू क्यों जीते तो हारा है, का करे बजे हमारे भैंस मर गए, पैसा नहीं मिले लाइन से
भैंसे कैसे मर गए भैंसिया?
पूछा है प्रधान ये बाटे, प्रधान आना ही है।
तो आप ही प्रधान हैं, तो इनका भैंस मर गया तो आप नहीं देखे,
हाँ,
नहीं, बात हुआ था, बुलाए थे लेकिन हुआ नहीं, हो नहीं पाया। हाँ,
तो मुआवजा नहीं दिलवाए? भैंस मर गया तो मुआवजा मिलता है।
2017 का मामला सरकार दिया नहीं तो हम दिला सके कैसे सकते हैं।
तो 2017 में भैंस मरा, अभी तक अब आप आज मुआवजा मांग रहे हैं,
मादा पर कागज पत्र कुल भेजा गया, कुल कुछ नहीं मिला।
तो के के वोट देबा चाचा?
हाँ,
भैंस मर गई तो के के वोट देबा?
वोट देखल जा, वोट देहले के मतलब है कि हम तो के अब के दे तो मुलायम सिंह देव ना किसी के देव नहीं।
तो मुलायम सिंह तो दिवंगत हो गए ना अब।
मैं तो वही तो मावती ये रहते रहते के देव ना, मावती में राज में अच्छा रहा है। हाँ, आई ये सबसे 10-20 किलो चावल मिला, 10 किलो मिला था, वो काट लेना है। आई घर हमारे एक खबड़ा घर उतनी झोपड़ी घर बा, देखना कहना लिंटर लगल बा, हे प्रधान कहना लिंटर लगल बा, लिंटर
आप लोगों को प्रधानमंत्री आवास वाला जो पैसा है वो नहीं मिला है, मकान नहीं बना,
कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं में पैखाना खाना कुछ परसों ये तो आयल सरसों पीटे चौथे दिन ये सब बात भाई कहले कि अभी का क्या देखा कुछ नहीं मिले, का दे दे बटे।
तो फिर किसको आप चुनेंगे? अभी तो भाजपा की सरकार कह रही है कि हम प्रधानमंत्री आवास दे रहे हैं, शौचालय दे रहे हैं, किसानों के लिए उनको दे रहे हैं,
नहीं मिले तो हम का कहें, जब नहीं मिले तो हम का कहें क्यों हमें कुछ नहीं मिलल बा।
तो के के वोट दिया जाए?
अब जो के जनता सूचना दे को देहल जाई,
तो जावेद सिमनानी, आप कह रहे हैं मायावती जी की सरकार अच्छी थी, उनकी पार्टी अच्छी है, तो जावेद सिमनानी उठे हैं, यहाँ से उनको टिकट मिला।
ठीक है, कोई सरकार उठी तक उसको देना है, ये है एक उठवा देना है, ये
माने हाथी के दौड़ेबा कि साइकिल दौड़ेबा?
कौनो मन में आ दे देब हम, बाकी देव अच्छा से देव।
अच्छी सरकार आप चुनना चाहते हैं, मतलब अच्छा जो आपका काम करे,
हाँ हाँ, ये अच्छा बढ़िया से चले।
मतलब जो जनता की सुनेगा उसको देंगे।
तब
तो देखिए जनता की जो सुनेगा, देखिए बड़े पीड़ित हैं चाचा और बता रहे थे किस तरह भैंस मरी मुआवजा नहीं मिला। आपको क्या लग रहा है इस समय, क्या भाजपा की सरकार अच्छा काम कर रही है और क्या लग रहा है
क्या लग रहा है, सरकार अच्छी नहीं है।
चुनाव किस तरह का दिख रहा है? ravi kishan धुआंधार प्रचार कर रहे हैं, यहाँ आए हुए कि नहीं आए?
ravi kishan तो गांव में कभी आए नहीं हैं।
केहू नहीं आयल नेती नेता, किसी नहीं नेता आए देखे कि मेरे का बल बा का नहीं होइल बा ये गाँव में घूमने के लिए। हाँ, और रास्ता जो बा वो प्रधान से कह रास्ता बनवा देते, रास्ता उसी काट के बनवा था, ऐसे बनवा था हमें। तो हम कह जब हम जनता है रास्ता रहा बनवैले कुछ तो
तो का आप बनवाए नहीं रास्ता?
रास्ता हम बनवा दिए थे, खरंजा लगवा दिए थे,
देखिए कह रहे हैं,
काहे खर्चा लगवाए हैं। हाँ, हमारे घर तक देखिए वो लड़के खड़ा है, वो लड़के खड़ा है।
खरंजा लगवाए हैं, मकान बनवाए हैं, इनका खरंजा लगवाए हैं, मकान
तो ये तो कह रहे हैं मकान इनका नहीं बन पाया।
पूछिए मकान बनवाए हैं।
आप तो कह रहे हैं मकान नहीं बना है,
मकान तो दिए हैं, लड़का के दिए, हमें नहीं दिए हैं।
तो सबके अलग अलग चाहिए।
अरे लड़का है, जब लड़का के दे रहे हैं तो हमें ना दे ले हमें।
अच्छा चलिए आइए, कुछ और भी लोग हैं जान लेते हैं। ये बताइए सर क्या नाम है और किस तरह का लग रहा है इस बार का माहौल, किस तरह दिख रहा है 2024 का जो लोकसभा चुनाव? गोरखपुर में ravi kishan लगातार प्रचार कर रहे हैं और काजल बीमार।
मैं पहले तो अपना परिचय दूं, मैं आनंद सिंह सैथवार। यहाँ ravi kishan सिंह की बात है तो उनसे जब मीडिया द्वारा कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका एक ही आंसर है, हर हर महादेव। यह कोई आंसर होता है? हम अपनी समस्याएं आपसे कह रहे हैं और आप बस एक चीज़ सीख गए हैं कि हर हर महादेव। यह कौन सा क्वेश्चन है? महंगाई सरकार में चरम पे है। आज अब सरकार हमको 2000 रुपये दे रही है, लेकिन उसके बदले कभी किसी ने यह नहीं जोड़ा कि हमारे यहाँ
तो देखिए ravi kishan जी तक बात पहुंचाना चाहते हैं, जब भी कोई सवाल किया जाता है तो उनका जवाब हर हर महादेव होता है। अब आप बताइए, ये सही आप मानते हैं?
यह उचित नहीं है। अगर आपकी कोई समस्याएं हो और आप मुझसे कहते हैं और मैं उसको एक बात कह के निकल देता हूँ कि हर हर महादेव, तो कोई आंसर आपके जवाब का है? आपकी समस्या का कोई जवाब आप बताइए, आप बताइए कोई जवाब है?
क्या लगता है आपको कि वो जवाब नहीं देते हैं, टालते हैं?
जी एकदम टालते हैं, गोल मटोल जवाब देते हैं। जी।
अच्छा आप लोग बताइए कैसी सरकार चुनना चाहते हैं, किसको आप लोग कैसी सरकार को वोट देंगे?
हम लोग जो समाज में चले, जुझारू रूप से काम करे, सुख दुख में सबके शामिल रहे, उसकी सरकार चुनना चाहते हैं।
आपका क्या नाम है, किस गांव के आप?
पंकज कुमार साहनी, इसी बहरामपुर।
बड़ा निषाद बहुल क्षेत्र माना जाता है गोरखपुर को और काफ़ी वोटर हैं, तो क्या लगता है निषाद समाज किसके साथ जा रहा है? डॉक्टर संजय निषाद भी हैं, भाजपा का झंडा बुलंद कर रहे हैं, भाजपा के साथ में है, एनडीए में घटक दल है, और अभी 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 आरक्षण नहीं मिल पाया है, तो निषाद समाज कितना साथ है उनके?
डॉक्टर संजय साहब तो हमारा मतलब समझ लीजिए समाज को एक तरह से लूटे ही हैं और लूट के अपना घर भर रहे हैं, क्योंकि जो भी टिकट उकट है वो अपने ही परिवार के लोगों को ही दे रहे हैं। तो डॉक्टर संजय की बात नहीं है और यहाँ बीजेपी कोई काम की नहीं है, इसलिए हम लोग सपा के साथ हैं।
आप बताइए, आप क्या नाम है आप?
संजय कुमार साहनी।
सानी जी, ये बताइए आपको क्या लगता है, इनकी बात से सहमत हैं?
सहमत तो हैं, पर भी तो ये बताइए, भाजपा गवर्नमेंट ये सब बनवाई है, यहाँ के जितने काश्तकार थे किसी को मुआवजा नहीं मिला, बनवा तो दिए, जिसकी ज़मीन गई उसको कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए, वो नहीं दिए। अब प्लस यहाँ कोई जनप्रतिनिधि आता नहीं है, क्यों गोरखपुर के सटे है, ये ग्राम सभा है, इसी के बाद जाएंगे नगर निगम है। इससे इस गांव से किसी को मतलब नहीं कि वोट लेना होता है तो कोई उनका करिंदा आ जाता है कि बस फलाना भाजपा को वोट दो, जय श्री राम बोल के वोट दो, तो श्री राम से तो पेट चलेगा नहीं भैया, काम करेंगे तभी मिलेगा, या तो आप हमारे दुख सुख में आइए।
आप बताइए, आप क्या लगता है कि यहाँ जो गांव है यहाँ पे जनप्रतिनिधि नहीं आते हैं, लोगों का हाल नहीं लेते हैं, निषाद बहुल इलाका है, निषाद वोट बैंक के सहारे जो है बताते हैं कि सरकार बन रही है, क्या कहना?
नहीं, यहाँ तो इस बार तो नहीं बनेगी, इस बार भाजपा की सरकार नहीं बनेगी, क्योंकि यहाँ कभी आज तक हम देखबे नहीं किए, चाहे बाढ़ हो चाहे कोई भी आपदा हो, यहाँ कभी जनप्रतिनिधि जो भाजपा के हैं अभी तक आए ही नहीं हैं।
तो देखिए, ये गोरखपुर का बहरामपुर दक्षिणी इलाका है और लोगों का साफ कहना है कि जो भी उनकी समस्याओं को सुनेगा, उनकी बातों को सुनेगा और उनकी ज़रूरत पर उनकी मदद के लिए आगे आएगा, जो उनके साथ चल सकेगा कदम से कदम मिलाकर, वो ऐसे ही जनप्रतिनिधि और ऐसे ही सरकार को चुनेंगे। Neeraj Srivastava, ABPLIVE, Gorakhpur.